सो हेलो व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। एंड गाइस आगे भी अच्छे रहना। सो गाइस आज का जो ये वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी बंदों के लिए, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो गिल्ड में dog tags हो, हो रहे हैं वो कंप्लीट बहुत सारे गिल्ड्स के नहीं हो रहे हैं। आप उनको ईजिली कैसे कंप्लीट कर सकते हो उसके लिए मैंने आपके लिए एक ट्रिक लाया है, आप वो यूज़ कर लीजिए, उससे आपका बहुत ही बड़ा फ़ायदा होगा। सो आप ये वीडियो ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा और आपका फ़ायदा भी हो जाएगा, तो वीडियो को लास्ट से एंड तक ज़रूर देखना। और हाँ भाई, अगर चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना, आपके भाई को आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो चैनल को यार ध्यान से सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल पे जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो सभी आते रहते हैं। साथ ही साथ कल मैं आपको बताऊंगा कि क्लैश स्क्वाड रैंक में आपको क्या क्या चेंजेस न्यू देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख ही सकते हो हम लोग क्या कर रहे हैं। आपको सिंपली करना क्या है, आपको क्लासिक जो है क्लैश स्क्वाड कालाहारी लगाना है, ठीक है गाइज। क्लासिक कालाहारी लगाने के बाद आपको करना क्या है, दो ग्रेनेड लेने हैं और साथ ही साथ अगर आपके dog tag कंप्लीट नहीं हो रहे हैं तो आप अपने गिल्ड मेट्स के साथ आराम के साथ पूरे कर सकते हो अपने dog tag. तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको हर राउंड में दो ग्रेनेड लेने हैं, जैसे आप यहाँ पे देख ही रहे हो। सो आपको करना क्या है, सारे बंदों को बोलना है, जितने भी मतलब आपको चार बंदे लेने हैं गिल्ड के, तो आपको करना क्या है, उनको बोलना है कि खेलना नहीं है बिल्कुल भी, आपको सीधे गेम एलिमिनेट होना है, ठीक है गाइस। सो इससे क्या होगा, आपके dog tag भी जल्दी से कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये कल रात का वीडियो है जो मैंने बनाया है। सो इस बार हमारे जो गिल्ड में है ज़्यादा बंदे मतलब dog tag नहीं कर रहे थे, तो मुश्किल से हम चार बंदों ने मिलके किया। सो करना क्या है आप लोगों को, आप लोगों को बिल्कुल करना क्या है, दो ग्रेनेड लेने हैं और अपने गिल्ड मेट्स को और अपने आप को भी बस ग्रेनेड से उड़ा देना है। और करना क्या है, आपके जो dog tag है वो आराम से कंप्लीट हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख ही रहे हो, मैंने यहाँ पे मज़े के लिए फिर एक गेम खेला साथ में। सो उसी के साथ साथ मतलब अगर आपको ये वीडियो समझ आ रहा है तो आपको यही करना चाहिए, आपको और कुछ नहीं करना है। आपको खाली dog tag कंप्लीट करने हैं, तो आपको क्लैश स्क्वाड कालाहारी लगाना है या बरमूडा भी लगा सकते हो। बट यहाँ पे एक छोटी सी टिप है, अगर आपके पास कोई नूब आईडी है गिल्ड में तो आप उससे कर सकते हो, क्योंकि जो रियल आईडी है उसमें थोड़ा हेडशॉट रेट का फ़र्क आ जाएगा आपको क्लैश स्क्वाड रैंक में, बट नूब आईडी में ऐसा नहीं होगा। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट में ज़रूर बोल देना, और साथ ही साथ जो न्यू अपडेट आ रहे हैं उनकी वीडियो भी आएगी बहुत ही जल्दी। सो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.